हूं उन नेताओं के सवालों को लेकर जिनको हाल ही में रिहा किया गया या जिनको 370 लागू किए जाने के बाद नजरबंद किया गया था और एक एक करके उनकी रिहाई कर दी गई है। ये जो गुपकार घोषणा है ये आपके लिए बहुत बड़ी चुनौती है, कैसे निपटेंगे इससे? क्योंकि तीन पूर्व मुख्यमंत्री एक साथ आ गए हैं, जितनी भी पॉलिटिकल पार्टियां यहाँ के स्थानीय हैं सब एक साथ आ गई हैं और सबने मोर्चा खोल दिया है।
है कि राजनीतिक दल क्या कर रहे हैं ये मेरी चिंता का विषय नहीं है। जम्मू कश्मीर की आवाम क्या सोचती है, उनकी बेहतरी के लिए, उनके सपनों को पूरा करने के लिए क्या किया जा सकता है। जो कश्मीर इस देश का मुकुट था, मुकुटमणि था, वादियों में जो खूबसूरती यहाँ की है, जो नेचुरल रिसोर्सेस यहाँ है, यहाँ के लोगों को जो तरक्की मिलनी चाहिए थी वो नहीं मिल सकी है। मेरी प्राथमिक जिम्मेदारी है कि यहाँ के लोगों का जो हक था, वाजिब हक था, वो मिले, यहाँ उनकी आशाओं और अपेक्षाओं को पूरा किया जाए और उसके लिए मैं अथक परिश्रम कर रहा हूँ और जो कुछ मैं कर सकता हूँ मैं कोई कोशिश उठा नहीं रखूँगा।
गुपकार
और है कि
गुपकार
आपके लिए
नहीं
घोषणा आपके लिए, आपको नहीं लगता है कि आपके लिए चुनौती है कोई?
आपको नहीं लगता है कि आपके लिए चुनौती है?
नहीं मानता हूँ, क्योंकि ये भारत में लोकतंत्र है, इसलिए जिसके मन में जो आता है वो बोल देता है। मुझे कुछ उस पर कोई प्रतिक्रिया किसी राजनीतिक,
महबूबा मुफ्ती जी ने तो जैसे
महबूबा मुफ्ती
एक मिनट सुन,
ही
जी ने तो जैसे ही उनकी रिहाई हुई सर जी, हम्म,
मुझे उस पर प्रतिक्रिया नहीं व्यक्त करनी है। और हम आवाम का भरोसा जीतना चाहते हैं, जम्मू कश्मीर को विकास के शीर्ष पर पहुंचाना चाहते हैं और इसलिए मैं पूरी तरह से आश्वस्त हूं कि वो हासिल करके हम रहेंगे।
लेकिन सर चूंकि देखिए आप
लेकिन सर चूंकि देखिए आप जिस पद पर इस वक्त बैठे हुए हैं वो सिर्फ प्रशासनिक तौर पर मजबूत नहीं है, जब तक यहाँ पर विधानसभा के चुनाव नहीं हो जाते राजनीतिक तौर पर भी बहुत मजबूत है। इसीलिए जो राजनीतिक दलों को आ, की ओर से सवाल खड़े किए जा रहे हैं उसका जवाब आपको ही देना होगा। अगला सवाल, महबूबा मुफ्ती पिछले ही हफ्ते पिछले ही हफ्ते सर सुन लिए चौदह महीनों के बाद उनकी रिहाई
महीनों के बाद उनकी रिहाई
कर दूं कि मैं संवैधानिक दायित्व का निर्वहन कर रहा हूं, मेरे पास कोई राजनीतिक दायित्व नहीं है और राजनीति की मैं कोई बात न कर रहा हूं और न करूंगा जब तक मेरे पास ये दायित्व है।
हुई है। सर
नंबर एक। नंबर दो, मैंने ये शपथ ली है संविधान की, तो शपथ में ये भी है कि संवैधानिक संस्थाओं के कार्य क्षेत्र में अतिक्रमण करना मैं समझता हूं ये संविधान हमें इजाजत नहीं देता है।
महबूबा मुफ्ती ने रिहाई के तुरंत बाद
महबूबा मुफ्ती ने रिहाई के तुरंत बाद ये कहा कि दरअसल अवैध और असंवैधानिक तरीके से 370 यहां से हटाया गया और कुछ भी हो जाए वो इसको हासिल करके ही रहेंगी।
ऐसा देश है जिसमें जिसके मन में जो आता है वो कह सकता है। देश की संसद में इस पर लंबी चर्चा हुई है, विभिन्न राजनीतिक दलों ने अपना पक्ष रखा है और मुझे लगता है कि संसद की सार्वभौमिकता को चुनौती किसी को नहीं देना चाहिए और संसद ने कोई निर्णय किया है तो मुझे लगता है कि उस पर कायम रहना चाहिए। और दूसरी बात कि कई लोग देश की सर्वोच्च न्यायालय में भी गए हैं। हमारे यहाँ जुडिशियरी पर देश को बड़ा भरोसा है, तो जो लोग न्यायालय में गए हैं मुझे लगता है कि सर्वोच्च न्यायालय पर भरोसा करना चाहिए और इंतजार करना चाहिए।
फारूक अब्दुल्ला साहब की
फारूक अब्दुल्ला साहब की ओर से कहा गया है कि दरअसल जो कुछ भी वहां पर चीन कर रहा है तिब्बत में, उसके लिए 370 ही जिम्मेदार है। भारत सरकार की ओर से जो फैसला लिया गया और उन्होंने तो यहां तक आगे बढ़ते हुए कह दिया कि अब चीन ही इसमें कुछ मदद करेगा, कैसे जवाब देंगे आप उनका?
है कि जो लोग संवैधानिक पदों पर रहे हैं उनको बोलने के पहले अपनी मर्यादा का ध्यान रखना चाहिए। इससे ज़्यादा इस बारे में कुछ कहना उचित नहीं होगा। सीनियर आदमी हैं, मुख्यमंत्री रहे हैं, भारत सरकार में मंत्री रहे हैं। अब इस तरह की बात करना, खुद सोचें वो क्या उनके लिए उचित है।
मतलब उन्होंने गलत कहा।
मुझे नहीं, वो खुद सोचें, मैं उस पर कोई राय नहीं दूंगा।
मतलब उन्होंने गलत कहा।
यहाँ के लोग भी सोच रहे हैं, देश की जनता भी सोच रही है और जनता सब कुछ देखती है।
गुपकार घोषणा की
गुपकार घोषणा के जरिए ये तमाम पार्टियां एक साथ आ गई हैं। बड़ी चुनौती आपके लिए बनती हुई नजर आ रही है, हालांकि आप उनको चुनौती नहीं मानते हैं। अगर स्थिति खराब होती है या इस तरह की पैदा होती है जो आपकी मुसीबतें मुश्किलें बढ़ाने वाली होगी, तो क्या फिर से नजरबंदी के लिए आप कोई फैसला कर सकते हैं? इस तरह के भी कयास लग रहे हैं।
चाहता हूँ स्थिति कहीं खराब नहीं होने वाली है। और दूसरी बात कि कुछ लोगों ने कश्मीर की आइडेंटिटी आतंकवाद और बंदूक से बना दिया था। कश्मीर की वास्तव में ये आइडेंटिटी नहीं है। कश्मीर की आइडेंटिटी है सूफीज्म, कश्मीर की आइडेंटिटी है सर्वधर्म संवाद। ये लोग तब कहाँ थे जब 19 जनवरी 1990 की काली रात में यहाँ से तमाम लोग बाहर कर दिए गए। अगर उस समय इन लोगों की आत्मा में थोड़ा भी दर्द रहा होता तो मैं समझता कि ये वास्तव में कश्मीर की बात करते हैं। मुझे लगता है कि देश इन सब चीज़ों को कश्मीर के लोग भी देख रहे हैं और इसलिए इसमें बहुत चिंतित होने की जरूरत नहीं है।
कश्मीरी पंडितों का आपने
कश्मीरी पंडितों का आपने जिक्र किया है,
19 जनवरी 1990 की काली रात का समझ लोगों को आ गया होगा मैं क्या कहना चाहता
आपने कश्मीरी पंडितों का जिक्र किया है।
है तो अगला सवाल उन्हीं से जुड़ा हुआ ले लेती हूं। उनकी वापसी के लिए तमाम दावे किए गए, वादे किए गए, अब तक क्या किया है सरकार की ओर से? कश्मीरी पंडितों को लेकर बड़ा निर्णय क्या, कब उनके घर वापसी होगी यहां पर, कब आकर वो लोग अपने मकान अपने घर में यहां पर रह पाएंगे? मनोज जी,
चाहता हूं कि देश के प्रधान, वर्तमान प्रधानमंत्री जी ने 6000 नौकरियां और 6000 घर कश्मीर वैली में बनाने के लिए 2015 में फैसला किया था। उसके लिए धन और साधन भी उपलब्ध कराए हैं। मैं आपको आश्वस्त करना चाहता हूं कि 6000 में 176 छोड़ करके बाकी सभी पद आने वाले 6 महीने में भर दिए जाएंगे। उनके मकानों के निर्माण का काम कई स्थानों पर प्रारंभ हो गया है और 2 स्थान हैं जिनके टेंडर नहीं हुए हैं, एक साल में सारे घर भी बना दिए जाएंगे। जम्मू में पहले से उन लोगों के लिए घर बनाए गए हैं जहां वो लोग रह रहे हैं, यहाँ का काम भी एक वर्ष में हम पूरा कर लेंगे।
यहाँ पर लोग आएंगे कब?
और मैं आपके चैनल के माध्यम से कश्मीरी पंडित भाई बहनों को आश्वस्त करना चाहता हूं कि देश की सरकार हो या यहाँ की सरकार हो, आपकी वापसी के लिए हर कदम उठाएगी।
यहां पर लोग आएंगे कब?
और मैं जो महसूस कर रहा हूँ, मैं रोज कहीं न कहीं जाता हूँ।
बिल्कुल।
20 जिले हैं जिनमें से लगभग 16 जिले में हो आया हूँ, रोज प्रत्यक्ष लोगों से मिलता हूँ। यहाँ जिस तरह का भाईचारा, यहाँ के लोग भी चाहते हैं कि कश्मीरी पंडित आवें और फिर से कश्मीर का वो गौरव बहाल हो।